tahirgora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं हलीमा सादिया आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज हमारी बातचीत होगी कनाडा इंडिया ताल्लुकात के नए मोड़ के हवाले से, इसराइल और हमास के बीच हॉस्टेज और कैदियों के तबादलों की सूरत हाल के हवाले से। इसके साथ साथ हम इस बात का भी जायज़ा लेंगे कि हॉलैंड में एक फार राइट की पार्टी के जीतने से यूरोप की सियासत पर क्या असरात मुरत्तब होंगे। नीज़ पाकिस्तान में इमरान खान के हवाले से जो नए नए स्कैंडल सामने आ रहे हैं, उनका इमरान खान और उनकी सियासी पार्टी पर क्या फ़र्क करेगा। जी ताहिर, सबसे पहले तो इंडिया की बात करते हैं। इंडिया ने कैनेडियंस को वीज़े देने का सिलसिला बहाल कर दिया है। इस सिलसिला में कनाडा में इंडिया के high commissioner mister Sanjay Kumar Verma ने प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो की इंडिया के ख़िलाफ़ इल्ज़ाम तराशियों के बाद हाल ही में दो इंटरव्यूज़ दिए। उनका एक इंटरव्यू सी टी वी न्यूज़ पर परसों इतवार 26 नवंबर को शाया हुआ या नशर हुआ और TAG TV पर आपके साथ कल यानी 27 नवंबर को नशर हुआ। आप इन दोनों इंटरव्यूज़ की रोशनी में कनाडा इंडिया ताल्लुकात के मुस्तकबिल को कैसे देखते हैं?
देखिए, कनाडा इंडिया के ताल्लुकात के हवाले से ये दोनों इंटरव्यूज़ बहुत इम्पॉर्टेंट हैं, क्योंकि High Commissioner of India to Canada His Excellency Sanjay Kumar साहब ने जैसा आपने मेंशन किया दो इंटरव्यू दिए और ये दोनों इंटरव्यू पहली बार उनके सामने आए हैं 18 सितंबर 2023 को जब प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने इंडिया पर इल्ज़ाम लगाए थे, उसके बाद हमारे जो यहाँ पे इंडिया के हाई कमिश्नर उन्होंने कोई इंटरव्यू नहीं दिए थे। तो वेरी रिसेंटली दोनों इंटरव्यू सामने आए, एक तो संडे को सामने आया, एक TAG TV के लिए इम्पॉर्टेंट था जो मैंने उनका इंटरव्यू किया और वो अभी कल ही नशर हुआ है। तो उस पर जो हाई कमिश्नर साहब ने दोनों इंटरव्यूज़ में कहा कि कोई ऐसा डेडलॉक अब नहीं है, बहुत इल्ज़ाम तराशियाँ हो गई, अब समय है कि हम आगे मूव करें। और वाकई हाई कमिश्नर साहब का कहना दुरुस्त है, क्योंकि इंडिया एक मतलब डेमोक्रेटिक कंट्री है, वाइब्रेंट डेमोक्रेसी है, दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है। कनाडा भी हमारा बहुत खूबसूरत मुल्क है, बहुत अच्छी डेमोक्रेसी है, इश्यूज रहते हैं, ह्यूमन सोसाइटीज़ हैं, इंडिया भी कनाडा भी, पूरी दुनिया ह्यूमन सोसाइटीज़ हैं। लेकिन ये बात मेक सेंस नहीं करती कि दो डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ के कभी बुरे ताल्लुकात बने, या फिर ख़ास तौर पर इंडिया ने कभी कनाडा के हवाले से बुरा नहीं चाहा। अनफॉर्चुनेटली कनाडा का जो पॉलिटिकल कुछ स्ट्रक्चर ऐसा है, पॉलिटिकल वोट बैंक्स का ऐसा है, तो कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़, जैसे मैं पर्सनली समझता हूँ प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो की पार्टी, लिबरल पार्टी, ये इस तरह के कुछ उन्होंने अनवाइज किस्म के किए हैं काम। लेकिन आफ्टर ऑल ये दोनों देश कोई डेडलॉक में तो नहीं रह सकते ना, इन दोनों को तो आगे बढ़ना है। हम हमेशा से ताल्लुकात अच्छे रहे हैं, छोटे छोटे हिकअप्स रहे हैं, और इन दोनों को आगे बढ़ना है। ये तो नहीं है कि इसी डेडलॉक में जो हमने देखा during the past two months, अब वो इवन डेडलॉक भी अब वो जैसे कहते हैं ना आइस, बर्फ़ पिघलना शुरू हो चुकी है।
इसलिए कि बहुत अच्छा इस सिलसिले में इंटरव्यूज़ के अंदर हाई कमिश्नर साहब ने कहा कि भाई कंट्रीब्यूशन भी तो देखिए ना कि सोसाइटी के अंदर आपके कितना कंट्रीब्यूशन है और क्या इसके क्या असरात मुरत्तब होंगे। यानी वो लोग जो कंट्रीब्यूटर हैं आपकी सोसाइटी में, अगर वो इस तरह फ्रीज हो जाएंगे तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट तमाम चीज़ें जो हैं वो मफलूज हो जाती हैं और वो उसका बहुत बड़ा पॉलिटिकल तो होता ही है, इकोनॉमिक इम्पैक्ट बहुत बड़ा होता है।
बिल्कुल, इकोनॉमिक इम्पैक्ट तो ऑलरेडी बहुत बुरा चल रहा है। सस्कैचुआन के जो प्रीमियर हैं मो स्कॉट, वो तो कई बार कह चुके हैं कि भाई हमारी दालें, हमारे जो लेंटल्स और जो हमारे ग्रेन्स हैं, अब वो इंडिया सबसे बड़ा बायर था, तो हमारा तो बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर का लॉस है। इसी तरह कैनेडियंस की बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट इंडिया में है, इंडियन बिजनेसमैन इतने वाइब्रेंट हैं और इंडो कैनेडियंस बिजनेसमैन इतने वाइब्रेंट हैं, उनकी बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट और कारोबार यहाँ कनाडा में है। तो वैसे भी मतलब दोनों डेमोक्रेसीज हैं, ये बहुत ही अननेचुरल है कि दोनों के ताल्लुकात अच्छे ना हों। कभी भारतीय मुमकिन नहीं है कि जो इंडो कैनेडियंस भारतीय भी हैं कि कनाडा के लिए, अपने देश के लिए, जो उनका एडॉप्टिव कंट्री, उसके लिए बुरा सोचे। मैंने तो कभी 25 साल से कनाडा में रह रहा हूँ, कभी किसी ने बुरा नहीं सोचा। बस अनफॉर्चुनेटली ये पॉलिटिकल कोई एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स हैं जिनकी वजह से उनके इंटरेस्ट में है कि ये टेंशन हो। अनफॉर्चुनेटली ये टेंशन हुई। अब जो प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने इंडिया पे जो इल्ज़ाम लगाए, वो इल्ज़ाम लगाने का तरीक़ाकार भी मेरे मेरे ओपिनियन में ठीक नहीं था। पार्लियामेंट में खड़े होकर इस तरह की बात करना, बैकडोर डिप्लोमेसी चल सकती थी, जो अब बहरहाल चल रही है। And hopefully things started getting resolving. I can see, जैसा कि हाई कमिश्नर साहब ने भी अपने दोनों इंटरव्यूज़ में कहा, और अगर उन्होंने इंटरव्यूज़ अब दिए हैं दो पहली बार इस वाक़या के बाद, तो इसका मतलब है कि वो भी फील करते हैं कि अब ये बात की जा सकती है, हम फ्यूचर की बात अब फिर से कर सकते हैं।
तो आपने very well said, ice is melting now.
Yes.
So we should be having some warm gestures towards each other. चलिए अब चलते हैं मिडिल ईस्ट की तरफ। हमास और इसराइल के बीच आर्जी सीज फायर हुआ है, दोनों के बीच कैदियों का तबादला भी हो रहा है। क्या क्या वहाँ मुस्तकिल सीज फायर की गुंजाइश निकल सकती है, यानी अमन पॉसिबल है या नहीं? तबसरा कीजिए।
देखिए जो मिडल ईस्ट में ख़ास तौर पर हमास, फ़लस्तीन और इसराइल के बीच जो अमन का मुस्तकबिल है और आप उस हवाले से जानना चाह रही हैं क्या वहाँ पे मुस्तकिल किस्म का सीज़ फायर हो सकता है, तो वो मुझे नहीं लगता, चूँकि जो उनका मुस्तकबिल है वो उनके माजी के साथ जुड़ा हुआ है, जो उनका हाल है उसके साथ भी जुड़ा हुआ है। हाल भी बहुत बुरा है। अभी वेरी रिसेंटली जिस तरह हमास ने टेररिज्म की, उसके नतीजे में जो अब ये जो जो प्रेजेंट टाइम है वहाँ पे वो बड़ा चैलेंजिंग है। लेकिन बहरहाल इन बातों को भी तो रिजॉल्व होना होता है। दुनिया के हर इशू को अल्टीमेटली रिजॉल्व होना होता है।
On the table you have to do the task and you have to move forward.
Absolutely.
वैसे भी पास्ट नेवर डाइज, पास्ट खत्म तो नहीं होता, जो हो गया है वो हो गया है, लेकिन future can be built.
या Future can be built. अब ये सिचुएशन है ना कि कोई तेरह चौदह हज़ार जो नंबर्स आ रहे हैं फ़लस्तीनी भी आ, मारे जा चुके हैं, उनमें कुछ हमास के लोग भी होंगे, लेकिन वो बेचारे आमतौर पर तो बच्चे और इनोसेंट लोग हैं, वो खुद हमास के हॉस्टेज हैं, उन उसके माइंडसेट के भी हॉस्टेज हैं। अब बड़े ये अफसोसनाक मामलात हैं। और उधर जो हमास की टेररिज्म हुई थी उसमें फ़लस्तीन इसराइल के को बारह चौदह सौ लोग, उसमें कुछ फॉरेन नेशनल्स भी थे, वो आ, मारे जा चुके हैं। अब ये हॉस्टेज जो हैं, जो दो अढ़ाई सौ हॉस्टेज हैं, वो आ, वो छूट रहे हैं हमास के कब्ज़े से। अब तक की जो इतलात हैं, कोई आ, जो पहला आर्जी सीज़ फायर हुआ कुछ दिनों का, शायद उसमें साठ के करीब हॉस्टेज छोड़े, आ, कुछ शायद हंड्रेड फिफ्टी प्लस वट, शायद दो सौ से ज़्यादा जो फ़लस्तीनी या हमास के भी उनमें सपोर्टर शामिल हैं, जो प्रिजनर थे वो इसराइल ने छोड़े। तो प्राइम मिनिस्टर नतन्याहू भी कह रहे हैं कि हम नहीं रोकेंगे हमास के ख़िलाफ़ ऑपरेशन को। इवन प्रेसिडेंट बाइडन ने भी कहा है कि हमास का पूरा ख़ात्मा होना ही ज़रूरी है। अब ये है वो पूरे का पूरा क्रक्स कि क्या वाकई हमास का ख़ात्मा हो सकता है। जो मुस्तकिल सीज़ फायर है वो तो इसके साथ जुड़ा हुआ है, ये पॉसिबल नहीं है। अभी देखिए ये जो हॉस्टेज छोड़े हैं हमास ने, ये खबरें भी आ रही हैं कि इस्लामी जहाद जो एक और मिलिटेंट ग्रुप है वहाँ पे, कुछ होस्टेज शायद उनके पास भी हैं, और हमास का थ्रू कतर जो एग्रीमेंट हो रहा है अमेरिकन्स के साथ या इसराइलियों के साथ, उसमें इस्लामी जहाद तो शामिल नहीं है, वो अपनी डिमांड्स करेंगे। तो जहाद itself is a ब्लडी बिजनेस बन चुका हुआ है अनफॉर्चुनेटली और ये बड़ी ही खौफनाक सूरत हाल है। तो जब तक ये माइंड सेट चेंज नहीं होता, मेरी समझ से बात बाहर है कि ये कब तक फ़लस्तीन लेके रहेंगे। अब तक हज़ारों लोग मारे जा चुके हैं, लाखों बल्कि मिलियंस डिस्प्लेस्ड हो चुके हैं और ये मतलब फ़लस्तीन लेने की बजाय ये खोते ही चले जा रहे हैं। तो ये जो पागलपन है।
यहाँ मैं आपको इंटरप्ट करती हूँ।
जी जी।
आप क्या समझते हैं कि क्या ये सिर्फ माइंडसेट है या इसके पीछे इकोनॉमिक रीजंस भी हैं? क्योंकि डिस्पैरिटी जिस सोसाइटी में कंटिन्यूअस वॉर हो, कंटिन्यूअस अनरेस्ट हो और फिर इतनी डिस्पैरिटी ग्लोबली भी हो, तो क्या कोई चीज़ें कहीं से रोशनी का कोई किरण नज़र आ सकती है?
देखिए, इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स तो आम लोगों के लिए है ना, जो पिस रहे हैं, जो उस माइंडसेट के हाथों हॉस्टेज बने हुए हैं। अब सिर्फ ये नहीं है कि हमास ने उनका हॉस्टेज बनाया, उनका माइंडसेट भी बेचारे आम लोगों का भी काफ़ी बदल चुका हुआ है। एंटाई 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 इसराइल और फलां डीम। मैंने कई बार कहा है कि इसराइली जो हैं वो किसी सूरत भी जंग के शौकीन नहीं हैं, वो बहुत थोड़े हैं तादाद में, वो चाहेंगे कि अमन हो, मगर अगर उनके ऊपर टेररिज्म इन्फ्लिक्ट की जाएगी तो वो फिर डिस्प्रोपोर्शनेटली भी रिएक्ट करेंगे, जैसा कि वो कर रहे हैं। अगर उनके दस मरते हैं तो ये इधर वो सौ मार देते हैं। मैं एक मिसाल दे रहा हूँ। तो इस सारी सूरत हाल में अरब नेशंस के लीडर काफ़ी अब इवॉल्व हो चुके हैं, समझदार हो चुके हैं, उनको अब पढ़ना चाहिए बीच में। वेस्टर्न वर्ल्ड को भी इस मामले को समझना चाहिए। इसराइल इन मामलात को समझता है। इसराइल को इंश्योरेंस चाहिए स्टेक होल्डर से, इंटरनेशनल स्टेक होल्डर से, जो वहाँ के रीजनल स्टेक होल्डर्स हैं, कि इस हमास जैसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के गले में कैसे पट्टा डाला जा सकता है, कैसे इसको रोका जा सकता है। क्योंकि ये हमास एंड कंपनी, ये लोग खुद अरब मुल्कों में, सऊदी अरब, यूएई, वहाँ पर ये welcome नहीं है, एक्सेप्ट नहीं करते। इवन Jordan, मिस्र इनको एक्सेप्ट नहीं करते। Jordan जो मतलब बहुत करीब रहा है इनके, और ख़ास तौर पर Jordan के बारे में कहा जाता है कि काफ़ी बड़ी पॉपुलेशन है फ़लस्तीनियों की वहाँ पे। तो ये सूरत हाल है। इसलिए मैं ये कहूँगा कि मुस्तकिल जो सीज़ फायर की सूरत हाल मुझे नज़र नहीं आती।
चलिए, इससे पहले कि हम हॉलैंड में सबसे ज़्यादा सीटें जीतने वाली far right right far right and जमात की यूरोपियन सियासत पर असरात का जायज़ा लें, इस पार्टी के लीडर GeertWilders की इस बयान को आप कैसे देखते हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि Jordan ही फ़लस्तीन है, जैसा कि अभी आप भी कह रहे थे कि Jordan भी एक्सेप्ट नहीं कर रहा, तो लिहाजा उनका ये कहना कि फ़लस्तीन बनाने की कोई ज़रूरत नहीं।
Jordan की शक्ल में बना बनाया फ़लस्तीन मौजूद है। तो आप इस सजेशन को, इस मशवरे को कैसे देखते हैं या इस पॉइंट के ऊपर आप कैसे तबसरा करेंगे?
देखिए, फ़लस्तीनियों की जो स्ट्रगल है वो अरसा दराज से चली आ रही है। और जो इनको प्रपोज इलाके मिल रहे थे 1948 के बाद डिफरेंट स्टेक होल्डर ने, अमेरिकन जो ज़ाहिर है टॉप में थे उस ज़माने में, बरतानिया भी बहुत टॉप पे था because बरतानिया ने ही वहाँ पे जो जियोग्राफिकल चेंजेस की थी। तो फ़लस्तीन को एक रियासत बनाने के लिए काफ़ी बड़ी लैंड मिल रही थी, मगर उन्होंने एक्सेप्ट नहीं की, वो लड़ने को उन्होंने तरजीह दी। अब लड़ते लड़ते ये बात, ये मामला सामने आ चुका है कि अब गज़ा और वेस्ट बैंक की दो छोटी छोटी पट्टियां रह गई हैं, जिनको नक्शे में ढूंढना भी बड़ा मुश्किल होता है कि जी वो कहाँ पे है। अब उन दो पट्टियों पर तो फ़लस्तीन बन के कितना बड़ा फ़लस्तीन होगा। इसी दौरान 48 के बाद लाखों फ़लस्तीनी इधर उधर चले गए, ख़ासतौर पर Jordan में बहुत ज़्यादा गए। तो फिर इवन 1970 में Jordan के ख़िलाफ़ वहाँ पे रिवोल्ट हुए और फिर Jordan ने पाकिस्तान आर्मी को भी हायर किया और उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया, जो ब्लैक सितंबर बड़ा मशहूर है, जिसमें हज़ारों पैलेस्टीनियन मारे गए। लेकिन क्या वो सारे के सारे जो पैलेस्टीनियन मारे गए थे वही पैलेस्टीनियन थे Jordan में? ऑफ कोर्स आज भी ये बहस है कि Jordan भी जो आ, मतलब जो पैलेस्टीनियंस हैं ये एक्चुअली अरब लोग हैं ना, डिफरेंट ट्राइब्स हैं, तो वो ज़्यादातर तो पहले भी Jordan में थे, फिर Jordan मूव भी किए। जब Jordan की किंगडमशिप को ख़तरा हुआ तो फिर ऑपरेशन इनके ख़िलाफ़ हुआ। लेकिन ये रियलिटी है और ये कहा जाता है कि Jordan की जो जो किंगडमशिप है वो माइनॉरिटी है और ज़्यादातर पैलेस्टीनियन नजात, वो नहीं जो जो मूव किए हैं 48 के बाद, जो सदियों से रह रहे हैं वहाँ पे, वो भी सॉर्ट ऑफ पैलेस्टीनियन ट्राइब के लोग हैं। तो अब देखिए, मैं मैं ये जो गीर्ट विल्डर्स ने जो बात की है वो तो हमेशा से बहुत ही प्रो इसराइल रहे हैं, वो मतलब वो वाकई फार राइट के पॉलिटिशियन हैं। यहाँ मैं फार राइट के पॉलिटिशियन अगर उनको कह रहा हूँ तो मैं किसी नेगेटिव टोन में नहीं कह रहा, वो उनका अपना स्कूल ऑफ थॉट है, वो अब कामयाब भी हुए हैं जिस पे आगे हम चल के बात करेंगे। लेकिन उनका ये कहना वो अपनी जगह पे, लेकिन मैं ये सोचता हूँ कि Jordan को, इजिप्ट को, फ़लस्तीनी ग्रुपों को भी, हमास तो खैर इस काबिल नहीं है उसको किसी भी टेबल टॉक पे बिठाया जा सके, मगर some time you have no option other than having militants on table as well. तो इस सारी सूरत हाल में इन सब को और दुनिया के जो बड़े मुल्क हैं, अमेरिकन्स, और रशियंस और चाइनीज सबको बैठना तो होगा ना। अगर वो ये दुनिया चाहती है कि मिडल ईस्ट में जो आपने पीछे सवाल पूछा कि मुस्तकिल कोई अमन की सूरत निकल सके तो कोई ना कोई रास्ता तो निकालना होगा ना। After all second world war में यूरोपियन ने यही जो बाउंड्रीज हैं और अपने अपने देशों के चक्कर में एक दूसरे के गले काटे, millions and millions European got killed by Europeans themselves. लेकिन आज हम अभी होकर आए हैं यूरोप से, किसी वीज़ा की ज़रूरत नहीं है, पता नहीं चलता कि स्विट्ज़रलैंड कहाँ ख़त्म होता है, फ्रांस कहाँ शुरू होता है, और फिर एकदम से फ्रांस जाते जाते फिर स्विट्ज़रलैंड शुरू हो जाता है, फिर इटली से आगे आए तो पता नहीं चलता कि कहाँ पे स्विट्ज़रलैंड शुरू होता है। तो बाउंड्रीज अपनी जगह पे वहाँ हैं, लेकिन वो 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 मसाइल नहीं हैं जो अभी तक ये Middle East, South Asia, East Asia या साउथ एशिया के मुल्क फेस कर रहे हैं।
मैं यही सवाल आपसे करने वाली थी, मैं यही यही सवाल आपसे करना चाह रही थी। दरअसल यहाँ पे ये बहुत अहम सवाल उठता है कि पॉलिटिकल पावर्स और पावर हमेशा, अगर हम दुनिया की हिस्ट्री को देख लें तो dimensions of earth has always been in division changed. ऐसा नहीं हुआ कि कभी एक ही स्टेट में, यानी एक ही एरिया एक ही उसमें कंटिन्यूअस रहा हो। ज़माने की, उस ज़माने की ज़रूरत के तहत चेंजेस लाई जाती हैं। इसी तरह सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भी ब्रिटेन ने बड़ी सारी चेंजेस की। अगर हम इसराइल को क्वेश्चन करते हैं तो इस तरह तो बहुत सारे और जो दुनिया के अंदर चेंजेस आई उनको भी क्वेश्चन किया जा सकता है। इस पे आप क्या तबसरा करेंगे?
देखिए, इस पे हमने कई दफ़ा बात की, मैंने कई दफ़ा इजहार राय किया, ख़ासतौर पर पाकिस्तान में बड़ी आवाज़ उठाई जाती है फ़लस्तीन के लिए और कहा जाता है ये स्टोलन लैंड है जो इसराइल बना हुआ है देश। तो मैं फिर पाकिस्तानियों से ही पूछता हूँ कि भाई आपकी जो लैंड है ये स्टोलन लैंड नहीं है।
सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, पूरे वर्ल्ड मैप के ऊपर।
मैं सिर्फ मतलब एक एक मिसाल दे रहा हूँ कि क्या ये स्टोलन लैंड नहीं है कि जो मतलब बलूचिस्तान आपने कब्ज़े में किया, जो अफ़गानिस्तान था उसको आपने बांटा, भारत के टुकड़ा काट के, भारत से एक बड़ा टुकड़ा काट के पंजाब को डिवाइड किया, उस वक्त बंगाल को डिवाइड किया, तो ये स्टोलन लैंड नहीं थी। तो दुनिया में जियोग्राफिकल चेंजेस तो आती रहती हैं। अब जब से ये सोवरेन स्टेट्स बनी हैं, ख़ासतौर पर for the past one century, तो ये इस तरह की बहुत सारी आ, मतलब मसाले हैं, लेकिन रास्ता फिर वही है जो मैंने बताया कि जब तक अमन के लिए नहीं लोग बैठेंगे। अब देखिए ना, इसी इसराइल में कोई गालबन डेढ़ दो मिलियन बताया जाता है फ़लस्तीनी जो हैं उनको भी मिली हुई है सिटीज़नशिप, वो यरूशलेम और उन इलाकों में रह रहे हैं। तो मतलब अगर ये जहादी एलिमेंट ना हो, ये बम फाड़ने वाले एलिमेंट ना हो, और जिस तरह की बर्बरियत की हमास इस तरह के एलिमेंट ना हो, तो इसराइल तो चाहेगा कि अगर डेढ़ मिलियन को सिटीजनशिप मिल रही है तो शायद पाँच मिलियन को भी मिल जाए, लेकिन वो बड़ा एक फिर इलाका हो जाए। चलिए ना भी सिटीजनशिप मिले, अगर किसी को किसी से थ्रेट नहीं है, चाहे दो नेबर्स हों आपस में, दो दो घर हों आपस में एक मोहल्ले में, और चाहे दो देश हों, घरों की दीवारें भी कायम रहती हैं, लेकिन अगर थ्रेट नहीं है तो आना जाना बड़ा प्यार बड़ा रहता है। अगर मोहब्बत हो तो वो घरों के दरमियान में से वो निकाल लेते हैं विंडोज़ हमारे इंडिया पाकिस्तान में तो हमने देखा हुआ।
रास्ते निकल जैसे यूरोप में। हाँ।
तो इस तरह के हालात हैं, लेकिन बहरहाल ये ये मामलात जब तक इसमें अकल और समझ बूझ नहीं आएगी कोई फ़ायदा नहीं। लड़ने से कुछ नहीं निकलने वाला, लड़ने से सवाई तबाही के और कुछ नहीं।
और हमें इस ज़माने में वापस आना पड़ेगा, इस वक्त में जहाँ हमें। चलिए अब हम बराह रास्त आते हैं गीर्ट विल्डर्स की जमात के यूरोप की सियासत पर पड़ने वाले असरात की तरफ। आप राइट विंग के अपराइज को यूरोप और वर्ल्ड वाइड कैसे देखते हैं?
देखिए, पहले मैं थोड़ा सा गीर्ट विल्डर्स की शख्सियत पर रोशनी डालता हूँ। ये तो एक लंबे अरसे से अपनी बातें कर रहे हैं इस्लाम के बारे में, इनका जो डिसलाइक है वो भी किसी से छुपा हुआ नहीं है। फ़लस्तीन और इसराइल के इशू पे ये बहुत प्रो इसराइल हैं, इस पर भी कुछ छुपा हुआ नहीं है। फिर ये जो हैं गियर्ट इमिग्रेशन, मुस्लिम इमिग्रेशन के बहुत ख़िलाफ़ है, ओपनली ख़िलाफ़ है वहाँ पे। फिर इन्होंने नूपुर शर्मा जो भारत में जिनके ऊपर डेथ पेनल्टी भी लोगों ने एक्सट्रीमिस्ट इस्लामिस्ट ग्रुपों ने लगाई, उनके हक़ में ये आए, टेलीविज़न पे बोले, बड़े सीजन पुराने पॉलिटिशियन हैं। मेरे जहाँ तक मुझे याद पड़ता है 1998 से मेंबर पार्लियामेंट है। फिर ये जो इनकी वहाँ पे पार्टी है, ग़ालिबन फ्रीडम पार्टी के नाम से जानी जाती है, डैनिश में, नो सॉरी डच लैंग्वेज में, पता नहीं इसका क्या एब्रीवेशन है, मुझे भूल रहा है, लेकिन बहरहाल अब ये थर्टी सेवन सीट्स लेकर सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर सामने आए। बहुत बड़ी अचीवमेंट है, क्योंकि वहाँ पे हॉलैंड में 150 सीट्स की पार्लियामेंट है और कोई एक दर्जन से ज़्यादा पार्टियाँ, मैं हर बार देखता हूँ इलेक्शन में, एक दर्जन से ज़्यादा पार्टियाँ वहाँ पे जो है ना वो हिस्सा लेती हैं। तो 150 सीट्स में से मैंने अभी तीन चार जो लास्ट इलेक्शन अगर मैं उसको देखूं तो कोई पार्टी भी 75 सीट्स नहीं ले सकी। होता यह है कि वो चौदह पंद्रह बल्कि समटाइम बीस पार्टियां होती हैं मैदान में जिनको सीटें मिलती हैं, किसी को दो मिलती हैं, किसी को तीन मिलती हैं। तो अभी ये जो पिछली पार्लियामेंट थी 2021 में वहाँ इलेक्शन हुए थे, तो वहाँ पे भी वो कंजर्वेटिव पार्टी एक है वो जीती थी, उनके पास 34 सीट्स थी था। अब वो अब फिर दोबारा इलेक्शन हुए, चूँकि माइनॉरिटी गवर्नमेंट थी तो इलेक्शन हुए तो इनकी पार्टी ने अब थर्टी सेवन सीट्स ले ली हैं। अब ये कह रहे हैं कि मैं जो पुरानी पार्टी थी, जो पावर में थी, उनके साथ अलायंस करूंगा। उनकी थर्टी फोर पहले थी, अब वो ट्वेंटी फोर है उनके पास। एक और पार्टी है एन एस सी गालबन उसका नाम है, उन्होंने भी कोई बीस के करीब सीटें ली हैं, वो भी कोई एक कंजर्वेटिव यानी राइट की तरफ की पार्टी है। एक और पार्टी है बी बी बी, वहाँ पे उनके पास गालबन सात सीटें हैं। तो ये चारों पार्टियां मिल के लगता है हुकूमत बनाएंगी और GeertWilders जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर बनना चाह रहे हैं। दुनिया की कोशिश है, चूँकि यूरोपियन यूनियन की हम पहले बात करते हैं, क्योंकि इनकी राइट विंग की जो पार्टी है वो फार राइट विंग की पार्टी है और उनको कोई शाय भी नहीं है इस बात को मानने में। वो कहते हैं हाँ मैं हूँ। अच्छा, दुनिया में तो ये गाली बन गई ना फार राइट विंग, वो कहते हैं कि ये कोई इशू नहीं है, हम हैं, हम हमारी ये पॉलिसीज है। मैं ये समझता हूँ डेमोक्रेसी में उनका हक है। अब जो उनको काउंटर कर रहे हैं डेमोक्रेसी में, उनका भी हक है। तो अब मुझे लग रहा है कि एक चैलेंज बना है यूरोपियन यूनियन में कि अगर ये प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं तो कल कलां को गालबन ली पेन नाम है जो फ्रांस की फार राइट की हैं, वो भी काफ़ी अच्छी सीटें ली थी फ्रांस के पिछले इंतखाबात में उन्होंने, वो भी वहाँ की सदर बनती बनती रह गई। फिर ऑलरेडी इटली में जो है फार राइट की एक पार्टी की प्राइम मिनिस्टर हैं, ऑलरेडी हंग हंगरी में एक हैं, वो तो काफ़ी रेडिकल हैं। तो इसी तरह अभी अर्जेंटाइन में भी एक फार राइट के आए हैं पार्टी के लोग सामने। तो GeertWilders मेरा ख्याल है इन सब में सबसे ज़्यादा रेडिकल हैं। वो बहुत क्लियर हैं अपने थॉट्स में, उनके थॉट से कोई एग्री करे ना करे, वो बहुत क्लियर हैं अपने थॉट्स में। देखिए यूरोप में ये एक बहुत बड़ा इशू है माइग्रेंट्स का जनरली, और ख़ास तौर पर जो मुस्लिम माइग्रेंट्स हैं उनका भी, चूँकि उनके बारे में अब यूरोपियन अवाम ये समझ रही है कि भाई वो हमारे समाजों में ठीक से एडजस्ट नहीं हो पा रहे, एसिमिलेट नहीं हो पा रहे, तो इसलिए एक रेबेलियन एटीट्यूड माशरे में आ रहा है। तो बहरहाल जो सेंटर राइट सेंटर लेफ्ट का कॉम्बिनेशन जो है वो यूरोप ये चाहता है कि इस तरह की पॉलिटिकल पार्टियां हों। ये अब सेंटर राइट नहीं है, ये फार राइट है। तो इसलिए यूरोपियन यूनियन को काफ़ी बड़ा चैलेंज है। ये चैलेंज इवन हमारे कनाडा में फील हो रहा है। मैक्सिम बर्नियर्स साहब ने ट्वीट दी, वो भी अब अपने आप को फार राइट समझते हैं। मैं मेरा भी उस पार्टी के साथ ताल्लुक़ रहा, अब तो खैर मेरा आ, किसी पार्टी के साथ उस तरह ताल्लुक़ नहीं है जब से मैंने कहा कि सियासत से अब मैं दूर होता हूँ। लेकिन एक रिएक्शन था, हालांकि मैक्सिम बर्नियर की थोड़ी सी मैं बात करता हूँ, वो बहुत फार राइट के नहीं थे बेसिकली, मगर एक रिएक्शन में फिर वो भी आए, आगे आए।
फिलोसॉफिकल थॉट
हाँ, नहीं नहीं, बड़े बड़े समझदार आदमी हैं और वेल वर्स्ड आदमी हैं, लेकिन मेरा ये कहना भी जो उनके मुखालफीन हैं वो वो पसंद नहीं करेंगे। लेकिन हम हमें अब जैसा हमने वो हमास और इसराइल की जो सिचुएशन पे बात की, ये जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन है ये ज़रा छोटे लेवल का आ, मसला है, आ, एक लेवल पे बड़ा लेवल भी है। इस पे भी हम सबको अब एक साथ बैठना चाहिए।
इंटेलेक्चुअल्स को बातें करना चाहिए कि भाई ये जो रिएक्शन बिल्ट होता है। अब देखिए फार राइट की हुकूमतें जब चलती हैं तो फिर फार लेफ्ट के लोग आ जाते हैं पाँच दस साल बाद, फिर एक्शन और रिएक्शन चल रहा है, ये नेचुरल होता है। लेकिन एक दूसरे को गाली गलोच करना, एक दूसरे को के ख़िलाफ़ फतवेबाजी लगाना, वेस्ट में बहुत फतवेबाजी लगाती है, हम पाकिस्तान की बात करते थे और वेस्ट में भी बहुत फतवेबाजी लग रही है, यहाँ कनाडा में भी ये सिलसिला शुरू हो चुका है, यानी लेफ़्ट और राइट एक दूसरे के ख़िलाफ़ फतवे लगाते रहते हैं। मैं सिर्फ कोई मजहबी जमातों की बात नहीं कर रहा, मैं तो आइडियोलॉजिकल जमातों की।
पॉलिटिकल सिनेरियो
अमेरिका में इतनी खौफनाक पोलराइजेशन है, तो ये जो मामलात हैं ये बहरहाल कंसर्निंग है। मेरा यही टेक है कि फिर ज़ाहिर है जब समाजों में एक चीज़ की हद होती है फिर उसका रिएक्शन बिल्ड होता है, फिर वो रिएक्शन वाला जो मामला जब वो हदें पार करता है तो फिर एक रिएक्शन बिल्ड होता है। तो ये एक ऑटो करेक्शन का प्रोसेस है। मैं तो इन सब चीज़ों को पॉजिटिव ही देखता हूँ।
आप इसको अगर हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो आप इसको वेस्ट की अवेकनिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे या आप इसको लाइटली एक पॉलिटिकल प्रोसेस, जैसे आपने कहा कि ऑटो पायलट सिस्टम के ऊपर ऑटो करेक्शन
हाँ, ऑटो करेक्शन चल रही है, ये मैं इसको अवेकनिंग सिर्फ वेस्ट की नहीं है, ये पूरी दुनिया में हो रही है। इवन हम पाकिस्तान देखें तो वहाँ पे भी ये चलता रहता है, अपनी अपनी समझ बूझ के मुताबिक मुआशरे खेलते रहते हैं। जितनी जितनी मुआशरों में या उस मुआशरों के मासेस में अकल होती है, अवेयरनेस होती है, वो उसके मुताबिक वो एक्ट और रिएक्ट करते हैं।
चलिए अब पाकिस्तान का जिक्र हुआ तो वापस पाकिस्तान की तरफ चलते हैं। पाकिस्तान में इमरान खान और उनकी जमात के लिए मुश्किलात में इजाफा होता चला जा रहा है। इमरान खान की बेगम के साबका शौहर खावर मानिका ने अपनी साबका बेगम बुशरा बीबी और इमरान खान पर बदकिरदारी के इल्ज़ाम आयद किए हैं और पाकिस्तान की एक अदालत में रिट भी दाखिल कर दी है। आ, और वो ये है कि इस्लामी कवानीन के मुताबिक उनकी साबका बेगम ने इमरान खान के साथ शादी इद्दत की मुद्दत गुजारे बगैर की थी। आप इस सूरत हाल को कैसे देखते हैं और ये सूरत हाल इमरान खान और उनकी जमात की सियासत पर कितनी असरअंदाज होगी और आपके ख्याल में कितनी असरअंदाज होनी चाहिए?
देखिए, जो तो ये इस्लामी कवानीन का मामला है, मैं तो एक सेकुलर आदमी हूँ कि जी किसकी शादी इद्दत में कमी कितनी है टाइम में, वो जाने उनका समाज जाने। मेरी तरफ से तो इस इन चीज़ों की कोई इंडोर्समेंट नहीं होती। वो ख़ातून शादी करना चाहती थी, उन्होंने शादी कर ली इमरान खान से। अब उसके पीछे जो हमें मोटिव्स यहाँ बैठे हुए तब भी नज़र आ रहे थे और आज भी नज़र आते हैं, वो क्योंकि उस वक्त पाकिस्तान की आर्मी इमरान खान को प्राइम मिनिस्टर हर सूरत बनाना चाहती थी, तो सबको नज़र आ रहा था कि ये प्राइम मिनिस्टर बनने वाला है। और इवन खावर मानिका जो हैं उन्होंने भी फैसिलिटेट किया था उस वक्त अपनी बीवी की जो है शादी को। मैं ये कहूँगा उस वक्त तो उनकी तब तक बीवी थी, वो फैसिलिटेट कर रहे थे। अब
बल्कि इसके लिए तो कहते हैं कि उन्होंने बहुत फ़ायदा भी उठाया इससे।
फ़ायदे तो खैर वो तो बेइंतहा उठाए जो पाकिस्तान से में खबरें आ रही हैं, लेकिन बाकायदा फैसिलिटेट किया था उन्होंने। तो अगर तो इस्लामी कवानीन के लागू करने की बात है तो सबसे बड़ा लागू तो उन पर खावर मानिका पर होना चाहिए वहाँ पे, अगर पाकिस्तान चूँकि इस्लामी कवानीन को मानता है, मेरा तो मसला नहीं है, लेकिन अगर वो लागू करना चाहता है तो किसी शरई कोर्ट को सबसे पहले तो खावर मानिका को कोर्ट में लाना चाहिए कि तुमने फैसिलिटेट किस चक्कर में किया था, तब तो तुम्हारी वो बीवी थी और वो भी अट्ठाईस साल से तुम्हारी शादी हुई थी।
मतलब शौहर होने की
लेकिन बदकिस्मती से वो ऐसा, मतलब मैं ये कहने दीजिए, मैंने एक नावल भी लिखा और भी मैं किताबें लिख रहा हूँ, जनरली एक बेज़मीर समाज हो चुका हुआ है। मैं ये सख्त बात कर रहा हूँ। खावर मानिका हो, उनकी औलाद हो, उन सब ने, उनकी औलाद बच्चों ने भी अपनी माँ को फैसिलिटेट किया कि उनकी माँ एक ऐसे बंदे से शादी कर ले जो प्राइम मिनिस्टर बहरहाल बनने जा रहा था, डेफिनेटली बनने जा, तो बड़े फ़ायदे होंगे उनको। मतलब अनबिलीवेबल, मतलब इसमें ऐसा ऐसा गंद है, ऐसी ऐसी आ, मतलब फिल्ती बातें हैं कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का राग अलापने वालों को इस्लामी जमहूरिया का नाम ही चेंज कर देना चाहिए, ठीक है। तो वो क्यों इस तरह की बातें करते हैं, मेरी समझ से बात बाहर है। तो खावर मानिका ने जो कुछ डर्टी गेम की, जो कुछ ये जो कुछ किया खावर मानिका ने, वो खुद एक कभी अमल था, इंतहाई गैर अखलाकी अमल था।
ये बच्चा जमहूरिया,
मैं मज़हब से हट के बात कर रहा हूँ, फ़ायदे उठाए और क्या कुछ नहीं किया। लेकिन पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी ताकत है वो तो आर्मी है अल्टीमेटली। जब फिर शिकंजा उनका आया तो फिर खावर मानिका चले गए। मैं और मुझे कोई मतलब शौक नहीं होगा जब कल कला को इवन बुशरा बीबी भी तलाक मांग लें इमरान से, जब अगर इमरान पे मजीद हाथ सख्त किया और वो भी उनके खिलाफ वादा गवाह बन जाए। पाकिस्तान से ऐसी अफवाहें भी आती हैं और वो अगर ऐसा कर भी दें तो I would not be shocked. मतलब किसी हद तक भी वो लोग जा सकते हैं, अनबिलीवेबल।
सियासी दबाव में रिश्तों और किरदार की अहमियत ख़त्म हो चुकी है।
सिर्फ सियासी दबाव का मसला नहीं है, बुनियादी तौर पर ही बद किरदार मुआशरा हो चुका हुआ है। I am sorry to say, generally मुआशरा कंफ्यूज, अपने इंटरेस्ट के लिए ये किसी भी हद को पार कर सकते हैं, ठीक है, इसमें कोई मुझे शक वाली बात नहीं है। तो अब यही कुछ वहाँ पे आ, हो रहा है। और ImranKhan जो एक वक्त डार्लिंग थे पाकिस्तान आर्मी के, अब उन्होंने पाकिस्तान आर्मी के अंदर ही रिफ्ट क्रिएट की और इतना उनको जज किया कि ये वाली जो लीडरशिप है वो कह रही है कि अच्छा भाई ठीक है हम देख लेंगे। तो ये जो कुछ हो रहा है ImranKhan की पार्टी की सियासत पे, इंटरेस्टिंग बात ये है, यानी मुआशरे की बेहिसी और जो है बदकिरदारी का ये मामला है, कोई असर नहीं पड़ेगा। ImranKhan की पॉपुलैरिटी में जो हम बैठ के इंटरनेट की दुनिया पे देख रहे हैं इजाफा ही हो रहा है। यानी लोग ये कहते हैं पाकिस्तान जैसे मुआशरे में पहले भी होता था कि अच्छा ये तो बड़ा मर्द आदमी है, ये तो बड़ा वुमनाइज़र है। अच्छा मुझे किसी के अब ImranKhan सिंगल है, ठीक है, आ, मतलब थे, सॉरी my apology, अभी तो उनकी शादी हो गई है। जब उनकी रेहाम खान से पहले शादी थी और फ़ौरन ही वो शादी ख़त्म हुई तो इनके साथ होगी। उससे पहले यानी रेहाम खान से शादी से पहले और जमैमा खान को तलाक देने के बाद वो बड़े साल सिंगल रहे। तो भाई उनका हक था वो जिस तरह की चाहे ज़िंदगी गुजारते, मगर जिस तरह की उन्होंने ज़िंदगी गुजारी है वो एक पब्लिक फिगर को सूट नहीं करता कि हाथ में तस्बीह पकड़ी हुई है, वो बनाना है हमने रियासत मदीना भी बनाना है। तो मेरा तो सिर्फ एतराज़ है, अगर आपको ये सब कुछ करना ही था, जिस तरह की ज़िंदगी आपने गुजारी हुई, गुजारना चाहते थे सिंगल होने के नाते आप गुजारते, लेकिन आप पब्लिक ऑफिस में ना आते।
और वो तमाम लोग,
लेकिन उसमें भी अगर आप पब्लिक ऑफिस में नहीं भी हैं तो भी एज एन इंडिविजुअल भी आप गैर अखलाकी हरकतें कितनी कर सकते हैं।
लेकिन आप ये भी तो देखिए ना कि जितने वहाँ की सोसाइटी में तो ये भी प्रॉब्लम है ना कि जितने लोग इस पूरे सिलसिले में इन्वॉल्व रहते हैं वो सब ये सब कुछ जान के इन्वॉल्व होते हैं ना। वो ख़वातीन भी जो हैं वो ख़ुद दावत देती हैं कि भाई मैं ये बात कहना नहीं चाहती, बहुत सख्त है, लेकिन बहुत बहुत सारी चीज़ों को एक्सप्लॉइट किया जाता है। जैसे इस्लाम में भी कहा जाता है कि आप मर्ज़ी से शादी कर सकते हैं, आप प्रपोज, औरत भी प्रपोज कर सकती है, तो फिर इस बहुत सारी चीज़ें बहुत ट्विस्टेडली यूज़ होती हैं मेरा ख्याल है।
देखिए, ये सब की सब चीज़ें चूँकि मैनिपुलेटेड होती हैं, बहुत बड़े बड़े इंटरेस्ट के साथ जुड़ी होती है। मैं समझता हूँ इंसानों के रिश्ते आम ज़िंदगी में भी कोई ना कोई इंटरेस्ट होते हैं, रिश्तेदारों में शादी करने का जो हम पाकिस्तान वगैरह में कल्चर होता है जी, प्रॉपर्टी को सेव कर लेंगे, फैमिली ऑनर को आगे लेके चलेंगे वगैरह वगैरह। तो मतलब चलिए वो एक लिमिटेड हद तक चल जाता है, इंसानों की ज़रूरतें होती हैं। लेकिन ये जो सब कुछ गंद खाना है वहाँ पे कि जो जो खावर मानिका की सूरत में, ये पिंकी बेगम की सूरत में, और अब जो इमरान के बारे में किताबें पहले भी लिख रहे थे लोग, आर्टिकल लिख रहे थे, इमरान के हक में भी किताबें लोग लिखते रहते हैं, तो अभी भी ये किताब सामने आई है। तो ये बहरहाल इंटरेस्टिंग सारे के सारे मामला हैं।
चलिए हम इसी तरफ आ रहे थे कि ImranKhan के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की एक राइटर और एक्ट्रेस HajraKhan ने किताब लिख डाली है, एक और किताब मंज़र आम पर आई। आप इस किताब के हवाले से ImranKhan की शख्सियत पर कैसे डैमेजिंग असरात देखते हैं और ये लॉन्ग टर्म उनको कैसे इफ़ेक्ट करेगा?
देखिए, पहले तो मैं उस पहले तो मैं बात उस किताब की करता हूँ। उस किताब पे मैंने पहले भी छोटी मोटी ओपिनियन इधर उधर दी है, मगर इस पर मैं एक अलग से व्लॉग करने जा रहा हूँ, क्योंकि मैंने ये किताब इस वीकेंड के दौरान पढ़ ली है पूरी की पूरी। इसमें एक अपने व्लॉग में जो मैं ख़ास जिक्र करूँगा, जो शायद एक दो दिन में आएगा, मैंने अमेज़ॉन कनाडा को एक ऑर्डर दिया कि मुझे ये किताब की कॉपी चाहिए, जो सैटरडे को मेरे पास डिलीवर हो गई। इन the mean while किसी ने व्हाट्सएप पे जो ओरिजिनल किताब है, मैं ओरिजिनल अब कहूँगा, वो पाकिस्तान से भी भेज दी। एक दोस्त है, वो वैसे भी व्हाट्सएप पे चल रही है। अब वो किताब व्हाट्सएप वाली मुझे पहले पहुंची, मैंने पढ़नी शुरू की। जब ये किताब आई तो मैंने कहा ये क्या साइज़ है किताब का, मेरे पास इस वक्त टेबल पे नहीं है। वो जो होता है ना बड़ा साइज़, कायदे का साइज़ होता है, वो था, कोई पेज नंबर नहीं था, यानी एम और प्रिंटेड बाय अमेज़ॉन ऑन्टेरियो था।
And I was shocked to read that किताब कि जो यहाँ से मुझे मिली अमेज़ोन ने डिलीवर की, वो किताब डिफरेंट थी जो ओरिजिनल किताब है उससे। और मुझे लगता है मैं ये अमेज़ोन को लिखने वाला हूँ और मैंने वो कॉपी सेव कर ली है। मैं ही उनसे पूछने वाला हूँ कि क्या आपके यहाँ कोई ImranKhan के हामी बैठे हुए? यानी किताब उन्होंने चेंज कर दी जो यहाँ पे छपी है। और वो इंतहाई बदसलीकी से छपी हुई है, कोई पेज नंबर नहीं है और उसमें इतनी शदीद एडिटिंग है कि वो ImranKhan के हक में किताब हो गई, जो यहाँ से, कनाडा से। तो ये अमेज़न रिस्पॉन्सिबल है, मैं उनको बड़ा जर्नलिस्टिकली परसू करूँगा I ask them tough questions और मैं इस पर एक आने वाले दिनों में दो तीन शायद व्लॉग करूँ। खैर, ये बात मैं अपने व्यूअर्स को बताना चाहता था, बड़ी इंपॉर्टेंट बात कि भाई ये क्या हो रहा है दुनिया में। अच्छा अब बहरहाल मैंने किताब ओरिजिनल पढ़ ली और वो जो जाली किताब मुझे मिली है उसके साथ मैंने कंपेयर भी कर लिया। जो ओरिजिनल किताब है वो जो पाकिस्तान में इस वक्त पब्लिश हुई है और वो किताब उस पर बहुत कड़ी तनकीद हो रही है HajraKhan के ख़िलाफ़ बहुत ही गलीज़ ज़ुबान बरत रहे हैं। मैं फ्रैंकली HajraKhan साहिबा को पहले बिल्कुल नहीं जानता था, क्योंकि मैं पाकिस्तान के ये मॉर्निंग शोज़ इस तरह के शोज़ नहीं देखा करता, मुझे नहीं पता कि वहाँ पे क्या ड्रामे बनते हैं, मैं नहीं देखता। मुझे तो पाकिस्तान के ये जो पॉलिटिकल व्लॉगर्स होते हैं उनको मैं थोड़ा थोड़ा वॉच कर लेता हूँ, तो मेरी तो वो नज़र होती है। और जैसे आप और मैं तो अपने शो में हमेशा इंटरनेशनल इश्यूज़ पे ज़्यादा फोकस करते हैं। तो खैर, अब वो HajraKhan का नाम चूँकि बहुत सोशल मीडिया पर चल रहा है, उनको मैंने गूगल किया, सब देखा, उनका एक इंटरव्यू जो उन्होंने 11-12 साल पहले ImranKhan का किया था वो देखा। फिर मैंने HajraKhan की ओरिजिनल किताब जब पढ़ी तो वो किताब फ्रैंकली उन्होंने पहला जो उसका हिस्सा है उन्होंने अपनी ज़िंदगी के बारे में लिखा जो जो कोई गलत नहीं गालबन लगता और वो मतलब कोई बुरी किताब नहीं है। आ, फिर ImranKhan के साथ उनकी दोस्ती शुरू हो जाती है 2010 के आसपास, और वो जो दोस्ती है वो अपने अंदाज में उसको बताती हैं कि मैं तो सिर्फ उनकी एडमायरर रही, जिस तरह पाकिस्तान के और बहुत सारे लोग हैं। अच्छा, मैं इस पर भी एक व्लॉग करूँगा कि ImranKhan को पाकिस्तान की ख़वातीन की अक्सरियत क्यों चाहती है। मैं कोई नेगेटिव बात नहीं करूँगा इसमें, ना कोई पॉजिटिव बात करूँगा। ये एक वहाँ का साइकोलॉजिकल इशू है। वो बेचारी जो घुटे हुए मुआशरे की ख़वातीन हैं, वो ImranKhan उनके लिए एक उम्मीद की किरण था।
और ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि चार जनरेशन्स बैठी हुई एक साथ, एक, एक साथ उनकी मोहब्बत में गिरफ्तार, मतलब बाकायदा मोहब्बत में गिरफ्तार हैं।
एक एक साथ उनकी तक गिरफ्तार हो
और ये बड़ी अमेजिंग बात है। और इस पे बल, बल्कि वो क्या कह रहे हैं, बहुत खुले तरीके के साथ ये बहस की जा रही है कि ऐसा ऐस, इन चार जनरेशन्स के अंदर ऐसा है जो यंगस्टर जनरेशन है बहुत यंग।
जी जी। हाँ वो सब है, वो देखिए, वो तो HajraKhan ने भी शुरू में ही बता दिया कि उनकी जो आंटियां हैं वो किस तरह इमरान की पिक्चर्स घरों में लगाती हैं। ये एक अलग साइकोलॉजिकल इशू है, मैं इसमें नेगेटिव या पॉजिटिव नहीं हूँ। ये बेचारी कौम की जो साइकोलॉजिकल सिचुएशन उस पर मैं अलग से एक व्लॉग करूँगा इस किताब को जोड़ के। खैर एनी how वो किताब फिर आगे अपने मिड में जाती है, तो जब जहाँ से उनकी दोस्ती शुरू होती है तो इमरान खान को वो as as an admirer of ImranKhan वो जाती हैं। अब उन्होंने उसमें कितनी बातें छुपाई हैं वो उनका मसला है, लेकिन जो किताब इटसेल्फ बोलती है, क्योंकि मैं तो एक राइटर हूँ, मैं तो किताब के वर्ड्स को देखता हूँ, तो किताब इटसेल्फ जो बोलती है तो वो बहरहाल अपना पॉइंट ऑफ व्यू बयान कर रही हैं। अभी उनके बारे में ये कहना कि ये उन्होंने किताब पहले क्यों नहीं ये बातें इंकशाफ की थी, वो ये कहती हैं कि मैं मैंने ये 2014 में इस किताब को रेडी किया था, मगर मुझे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लोगों या दूसरी फोर्सेस ने ये किताब छपने नहीं दी और अब मैं इसको छापने में ए, कामयाब हो सकी हूँ। लेकिन ये टाइमिंग बड़ी अजीब है, इधर खावर मानिका की का इंटरव्यू आता है अपनी बीवी अपनी बीवी और इमरान खान के हवाले से बदकिरदारी के इल्ज़ाम लगाते हुए, और इधर इनकी किताब फिर फ़ौरन ही उसकी तकरीब रुनुमाई होती है। तो ये जो टाइमिंग है इसकी वजह से लोग हैं कि क्या HajraKhan को एस्टैब्लिशमेंट की कुछ ताकतों ने कहा कि चूँकि इस वक्त इमरान खान को थप्पड़ पड़ रहे हैं तो एक थप्पड़ और सही, तो ये क्या इस चक्कर में ये किताब हुई। लेकिन उनका ये कहना है कि ये पहले ही मैंने लिखी हुई है और पहले छपी भी थी, इसका एक थोड़ा सा सेंसर्ड वर्जन, लेकिन वो कहती हैं कि वो ज़ाया हो गया व्हाटएवर। तो अब मैं अलग से इस किताब पे एक व्लॉग करूँगा आने वाले दिनों में, शायद एक से ज़्यादा करना पड़ेगा। और फिर वो जो फेक एडिशन है अमेज़ॉन का, जो प्रिंटेड बाय अमेज़ॉन, इंटरेस्टिंग बात यह उस पर भी बात करनी पड़ेगी। और फिर आने वाले दिनों में आप और मैं भी इस पर और बात करेंगे।
आज का ये बिला तकल्लुफ़ तबसरा मेरे साथ करने का बहुत बहुत शुक्रिया। आज का बिला तकल्लुफ़ शो ताहिर गोरा और मेरे साथ देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारे TAG TV के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे इसी चैनल पर मौजूद डोनेट के बटन को दबाकर आप पैट्रियन, PayPal या क्रेडिट कार्ड के जरिए हमें डोनेट कर सकते हैं। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.